सात्यों दुनिया में ऐसा कोई देश नहीं है जिसने साइन्स और टेक्नोलोजी के बगैर प्रगति की रहे हैं देश में साइन्स और टेक्नोलोजी का इको सिस्टेम बहुत मजबूत होना चाहिए एक ऐसा एको सिस्टेम जो प्रभावी भी हो और पीडी दर पीडी प्रेरणा देने वाला भी है हम इसी दिशा में आगे बढ़ रहे हैं हमारा प्रयास है कि छठी क्लास से ही विद्यार थी अट्रल टिंकरिंग लैप में जाएं और फिर कॉलेज से निकलते ही उसको इंक्यूबेशन का स्टार्ट अप का एक एको सिस्टेम तयार मिले इसी सोच के साथ बहुती कम समय है देश में पांच हजार से अधिक अट्रल टिंकरिंग लैप बनाएं गए इनके अलावा दो सो से अधिक अट्रल इंक्यूबेशन सेंट्र भी तैयार किये हैं हमारे विद्यारती देश की चुनोतियों को अपने तरीके से सौल करें इसके लिए लाखों लाख छात्र छात्राओं को अलग-अलग हैकेतोंस में सामिल होने का आउसर दिया गया है इसके अलावा नीतियों के जरिये आर्थिक मदद के जरिये हजारों स्टार्टरप्स को सपोर्ट किया गया है साथियों हमारे ऐसे ही प्रयासों का परनाम है कि बीते तीन साल में ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में हम 81st rank से 52nd rank पर पहुच गई है आज घारत दुनिया का तीसरेस सबसे बड़ा सक्सेस्पूल स्टार्टरप इकोसिस्टिम बज़ गया है इतना ही नहीं हायर एजुकेशन और रिसर्ट के लिए भी अभुद्पुर्वक काम किया जा रहा है हमरे हायर एजुकेशन से जुड़े नए संस्थान बनाने के साथ साथ उनकी फंक्शनल अटोनॉमी को भी बढ़ाया है कर दो